हेलो एवरीवन, मैं हूं Aditi Shah and I welcome you all to Magnet Brains, जहां आपको मिलता है 100% education free from kindergarten to 12th class. आज हम करने वाले हैं class 12th accounts का chapter number 7 death of a partner. हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में क्वेश्चन 26 तक देख लिया था, ठीक है, जहां पर हमने क्या किया था, डिजीज्ड पार्टनर का कैपिटल अकाउंट प्रिपेयर करना सीखा था और उसमें किस तरह से अमाउंट ड्यू टू एग्जीक्यूटर आप निकालोगे वो हमने सीखा था, ठीक है। इसी तरह से आप आगे बढ़ते हैं जल्दी से क्वेश्चन नंबर 27 पर। A, B and C were partners in a firm, तीन पार्टनर्स थे। A died on 31 March 2018। ओ हो हो, तो देखो यहाँ पर इनडायरेक्टली उन्होंने क्या बात बोल दी है, ए की डेथ हो रही है 31 मार्च 2018, मतलब ये वही समय है जब बुक्स ऑफ Accounts क्लोज किए जाते हैं, जब फाइनल Accounts प्रिपेयर किए जाते हैं। तो आपको कुछ याद आ रहा है, मैंने कॉन्सेप्ट्स में डिस्कस किया था। केस नंबर 1, ठीक है, जब डेथ के समय क्या हो रहा है, फाइनल Accounts प्रिपेयर हो रहे हैं, ठीक है, तब आप क्या एंट्रीज करोगे। And the balance sheet of the firm on that date was as under, ठीक है, बैलेंस शीट क्या दी हुई है उस दिन की, ये पूरा आपको दिया हुआ है। चलो ध्यान से देखते हैं। लाइबिलिटी साइड पे क्रेडिटर्स दिए हैं, जनरल रिजर्व के एक आइटम दिया हुआ है, वर्कमैन कॉम्पनसेशन फंड, तो ये देखना होगा कि इसके अगेंस्ट कोई लाइबिलिटी तो अराइज नहीं हुई, तो बेसिकली गुल्लक है जिसमें से अगर कुछ क्लेम अराइज हुआ होगा तो वो दे देंगे और फिर रिमेनिंग गुल्लक को हम पार्टनर्स में बांट देंगे। पीएनएल अकाउंट ये अगेन लाइबिलिटी साइड पे दिया है, मतलब के एक आइटम है। तीनों पार्टनर्स के कैपिटल Accounts दिए हैं। Cash at bank, debtors, furniture, plant and patents. On A's death it was found that patents were valueless, furniture was to be brought down to 24,000, plant was to be reduced by rupees 10,000 and there was a liability of 7,000 on account of workmen's compensation. तो ए की डेथ जब हो रही है, दैट इज 31 मार्च को हो रही है, उस दिन ये सारी चीज़ें ऑब्जर्व की गई। Pass the necessary journal entries for the above at the time of A's death. तो यहाँ पर आपको ए का कैपिटल अकाउंट नहीं बनाना है, यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ जर्नल एंट्रीज पास करने के लिए कहा गया है। चलिए तो यहाँ पर आ जाते हैं हम, ये हो जाएगी हमारी जर्नल। अब यहाँ पर कौन सी डेट से एंट्रीज, 2018 31 मार्च को हम एंट्रीज पास करेंगे, जिस दिन डे-, डे-, डेथ हो रही है ए की, 2018 मार्च 31, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहली एंट्री हम चलो रिवैल्यूएशन से रिलेटेड कर लेते हैं। तो क्या बोल रहे हैं, पेटेंट्स वैल्यूलेस हो गए, इसका मतलब क्या हुआ, असेट की वैल्यू जीरो हो गई, 8000 थे पेटेंट्स, अब इनकी वैल्यू जीरो हो गई है, वैल्यूलेस हो गए, समझ में आ रहा है। तो असेट की वैल्यू कम हो रही है, नुकसान है, रिवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड में जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं revaluation account debit टू पेटेंट्स कितना हो जाएगा, आठ हज़ार। ठीक है, तो एट थाउजेंड ज़ीरो हो गई वैल्यू, हो गई एट थाउजेंड से ज़ीरो हो गई पेटेंट्स की वैल्यू। चलिए नेक्स्ट, इसके बाद furniture was to be bought down to twenty four thousand. तो देखो फर्नीचर की वैल्यू कितनी थी, तीस हज़ार, उसको गिराकर चौबीस हज़ार की वैल्यू करनी है, इसका मतलब कितना, सिक्स थाउजेंड से असेट की वैल्यू अगेन गिरा रहे हैं हम। ठीक है, तो क्या होगा, अगेन रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट होगा, तो इसी में हम सिंगल एंट्री कर देते हैं टू फर्नीचर अकाउंट। ठीक है, आप चाहो तो अलग अलग भी कर सकते हो। तो टू फर्नीचर अकाउंट कितने से आपको कम करना है, सिक्स थाउजेंड। रीवैल्यूएशन अकाउंट के डेबिट साइड में आप टू फर्नीचर अकाउंट सिक्स थाउजेंड लिखोगे। ठीक है, तो यहाँ पर बेसिकली आपको Accounts के फॉर्म में नहीं, जर्नल एंट्रीज के फॉर्म में इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ठीक है, चलो then next, उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद next plant was to be reduced by ten thousand. तो प्लांट की वैल्यू दस हज़ार से गिरानी है, तो अगेन असेट की वैल्यू गिर रही है तो रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट होगा, और असेट कम हो रहा है तो टू प्लांट अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा, कितना, दस हज़ार से। ठीक है, and liability of rupees seven thousand on account of workman compensation arise हो गई। इसका मतलब सात हज़ार का क्लेम आ गया वर्कर्स के द्वारा, और ये इसके लिए हमारी गुल्लक बनी हुई है दस हज़ार की, तो हम ये सात हज़ार का पूरा जो क्लेम आया है वो दस हज़ार की गुल्लक से एडजस्ट कर लेंगे, तो इसको रीवैल्यूएशन अकाउंट में कंसिडर करने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, ये सारे सेम कॉन्सेप्ट्स हम रिटायरमेंट में कर चुके हैं, तो अभी आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो देखो अब आपका टोटल रीवैल्यूएशन अकाउंट कितना डेबिट हो जाएगा, चौबीस हज़ार से। तो revaluation account debit twenty four thousand, to patents account, to furniture account, to plant account. तो यहाँ पर मैं नरेशन लिख देती हूँ, being assets and liabilities revalued. ठीक है, पहली एंट्री क्लियर हो गई। अब दूसरी एंट्री क्या होगी, ध्यान से देखो। रीवैल्यूएशन अकाउंट पूरा बना दिया तो इसको क्लोज भी करेंगे। अब रीवैल्यूएशन अकाउंट को इमेजिन करो, डेबिट साइड में सारे नुकसान ही नुकसान, तो क्रेडिट साइड में उसका जो फिगर आएगा वो क्या होगा, लॉस होगा। ठीक है, तो ये पूरा चौबीस हज़ार रुपये का क्रेडिट, फ़ायदा तो कुछ भी नहीं हुआ, पूरे नुकसान ही नुकसान हुआ है, तो टोटल नुकसान चौबीस हज़ार का आपका क्रेडिट साइड पे आ जाएगा। ठीक है, तो रीवैल्यूएशन अकाउंट को क्रेडिट करेंगे। ठीक है, और ये लॉस है, बेसिकली लॉस ऑन रीवैल्यूएशन आ गया क्योंकि नुकसान ही नुकसान हुआ है। इस लॉस को तीनों पार्टनर्स को भुगतना पड़ेगा किस रेशो में, उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। ठीक है, और यहाँ पे प्रॉफिट शेयरिंग रेशो कुछ नहीं दिया है, तो हम क्या मान लेंगे, तीनों पार्टनर्स इक्वली बेयर करेंगे। तो यहाँ पर एंट्री क्या हो जाएगी, A's capital account debit, B's capital account debit, C's capital account debit to revaluation account. ठीक है, तो कितना चौबीस हज़ार का लॉस हुआ है। इस ट्वेंटी फोर थाउजेंड के लॉस को जब आप इक्वली बांट दोगे तो तीनों को आठ हज़ार आठ हज़ार का लॉस बियर करना पड़ेगा। तीनों के कैपिटल अकाउंट डेबिट हो जाएंगे एट थाउजेंड एट थाउजेंड से। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ being loss on revaluation transfer to partners capital account. ठीक है, तो ये आपने पूरा रीवैल्यूएशन अकाउंट की एंट्रीज कर दी वाइंड अप। ठीक है, जितने भी नुकसान हो रहे थे रीवैल्यूएशन के वो आपने कर दिए, सारे एडजस्टमेंट्स कर दिए असेट लाइबिलिटीज़ के। उसके बाद आपका लॉस पूरा का पूरा चौबीस हज़ार आएगा जो आप तीनों पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दोगे। ठीक है, उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में। इतना समझ में आ गया? ठीक है, चलो तो यहाँ तक हमारी कहानी ये पूरी क्लियर हो चुकी है। अब आ जाते हैं बैलेंस शीट वाले आइटम्स पे। ठीक है, अब एक एक करके इनको भी डिस्ट्रीब्यूट करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जनरल रिजर्व को बांट देते हैं नाइन थाउजेंड। तो यहाँ पर केक आइटम को बांटेंगे मार्च इकतीस जनरल रिजर्व अकाउंट डेबिट, तो उसका बैलेंस क्रेडिट है उसको मारने के लिए डेबिट करेंगे और तीनों पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देंगे, तो तीनों के कैपिटल अकाउंट क्रेडिट हो जाएंगे। To A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. ठीक है, तो आपका जनरल रिजर्व देखो कितना है, जनरल रिजर्व है नाइन थाउजेंड, तो नाइन थाउजेंड को आप इक्वली तीनों में बांट दोगे तो नाइन थाउजेंड से डेबिट कर देंगे और तीनों में बांट देंगे, that is three thousand three thousand each. ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं being general reserve transfer to partners capital account in their profit sharing ratio. ठीक है, तो ये जनरल रिजर्व को भी ट्रांसफ़र कर दिया आपने। इसी तरह से सिमिलरली ये पीएनएल अकाउंट जो केक आइटम है छः हज़ार रुपये, इसको भी बांट देते हैं। चलो, तो यहाँ पर पीएनएल अकाउंट का क्रेडिट बैलेंस है, इसको मारने के लिए क्या करना होगा, डेबिट। तो यहाँ पर लिख लेते हैं profit and loss account debit account debit कितना? 6000। और तीनों पार्टनर्स के कैपिटल Accounts को कर देते हैं credit, to A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. ठीक है, कितना हो जाएगा? 2000, 2000 ईच। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं बीइंग अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट या accumulated profit transferred to partners capital account in their old profit sharing ratio या प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। ठीक है, समझ में आ रहा है? तो सबसे पहली एंट्रीज रीवैल्यूएशन की दो एंट्रीज की, रीवैल्यूएशन के जो भी एडजस्टमेंट्स थे वो किए। उसके बाद हमारा, हमारा जो नेट लॉस आया था रीवैल्यूएशन पे उसको ट्रांसफर कर दिया तीनों के कैपिटल अकाउंट में। देन हमने जनरल रिजर्व के एक आइटम बांट दिया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के एक आइटम बांट दिया। अब अगली एंट्री ये वर्कमैन कॉम्पनसेशन फंड की गुल्लक की एंट्री करनी होगी। तो गुल्लक को फोड़ेंगे, इसका क्रेडिट बैलेंस है, इसको मारने के लिए क्या करेंगे? डेबिट। ठीक है, तो यहाँ पर आ जाते हैं। तो हम क्या एंट्री कर देंगे? Workman compensation fund account debit 10,000। तो 10,000 निकले इस गुल्लक को फोड़कर, जिसमें से हम ट्रांसफ़र कर देंगे to workman compensation claim. Claim आया है वर्कर्स से 7,000 का, ठीक है, तो 7,000 हम वहाँ पे ट्रांसफ़र कर देंगे। रिमेनिंग जो 3,000 बचे इस गुल्लक में, ठीक है, 10,000 गुल्लक में पड़े हुए थे, 7,000 वर्कर्स को देना है, उनका कॉम्पनसेशन आया है, ठीक है, क्लेम आया है कॉम्पनसेशन के लिए। रिमेनिंग 3,000 पार्टनर्स को बांट देंगे इक्वली उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, to A's capital account, to B's capital account, to C's capital account. ठीक है, तो ये कितना कितना हो जाएगा? 1,000 ईच। तो being workers compensation claim Adjusted through funds and remaining distributed among partners. चलिए, तो ये वाली एंट्री भी हो गई हमारी, ठीक है। इसके बाद देख लेते हैं और कुछ बच रहा है क्या हमारा। तो ये सारी चीज़ें हम एडजस्ट कर चुके हैं, ठीक है। अब एक चीज़ आप ध्यान से इमेजिन करो, यहाँ पर किसकी डेथ हो रही है, ए की, ठीक है। तो ए का कैपिटल अकाउंट अगर आप बनाओगे, ठीक है, तो ओपनिंग बैलेंस कितना आएगा, फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। अभी मैं ओरली कर रही हूँ, ठीक है, आप चाहो तो मैं या तो रफ में एक बार ड्रॉ कर देती हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। मैं बिल्कुल रफ वे में बना रही हूँ यहाँ पे ए का कैपिटल अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पर बाय बैलेंस बीडी कितना आ जाएगा, फोर्टी थाउजेंड। अब हमारे सारे एडजस्टमेंट्स हो चुके हैं, ठीक है, क्योंकि इसकी डेथ हो रही है जब फाइनल Accounts प्रिपेयर हो रहे हैं तभी, ठीक है, और यहाँ पे सारे एडजस्टमेंट्स हम कर चुके हैं। तो अब सीधे सीधे जैसे बिल्कुल रिटायरमेंट में हम बनाते थे पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट और ये सारे एडजस्टमेंट्स हम ट्रांसफर करते थे, फिर एंड में हम क्या एंट्री करते थे, लास्ट में एंट्री करते थे, जो भी रिटायरिंग पार्टनर का ड्यू अमाउंट है उसको हम उसके लोन अकाउंट में ट्रांसफर करते थे। उसी तरह से यहाँ पर भी जो डिजीज पार्टनर है उसके कैपिटल अकाउंट में जो अमाउंट ड्यू आएगा उसको हम ट्रांसफर कर देंगे एग्जीक्यूटर अकाउंट में। तो इसकी हमें एक जर्नल एंट्री और पास करनी होगी। तो ओपनिंग बैलेंस आपका देखो फोर्टी थाउजेंड है। फिर आपने क्या किया, देखो ध्यान से एक एक करके, फिर आपने ए का कैपिटल अकाउंट डेबिट किया कितने से, आठ हज़ार से। क्यों? क्योंकि रिवैल्यूएशन लॉस हुआ था, तो डेबिट साइड पे आठ हज़ार लिख लो, ठीक है। ये हो जाएगा आपका टू रिवैल्यूएशन, ठीक है। ये मैं सिर्फ एक्सप्लेनेशन पर्पज से बना रही हूँ। देन नेक्स्ट एंट्री क्या हो जाएगी, देखो ए का अकाउंट क्रेडिट हुआ है तीन हज़ार से, जनरल रिजर्व मिला उसको, तो यहाँ पर लिख देते हैं तीन हज़ार by general reserve. Then A का कैपिटल अकाउंट अगेन क्रेडिट हुआ दो हज़ार से, उसको पीएनएल अकाउंट के एक आइटम में से उसको अगेन दो हज़ार मिला, तो बाय पीएनएल, ठीक है। देन नेक्स्ट इसके बाद वर्कमैन कॉम्पनसेशन फंड में से उसको एक हज़ार रुपये मिला, तो वन थाउजेंड उसको वर्कमैन कॉम्पनसेशन फंड में से मिला, ठीक है। ये सारे एडजस्टमेंट्स हो गए, ठीक है। तो बेसिकली जो आप शेयर ऑफ प्रॉफिट की बात कर रहे हो ना, वो कहीं ना कहीं आपको ये चीज़ समझना होगा, पूरे प्रॉफिट छः हज़ार रुपये के अनडिस्ट्रीब्यूटेड थे, जिसमें से आपने तीनों को बांट दिया, तो ए का उसका शेयर ऑफ प्रॉफिट भी मिल गया है। तो यहाँ पे आपको अलग से पीएनएल सस्पेंस अकाउंट खोलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी फाइनल Accounts प्रिपेयर हो चुके हैं, ठीक है, तभी बैलेंस शीट वगैरह सब बन चुकी है। चलो, तो ये सारे एडजस्टमेंट्स कर लिए। अब क्लोजिंग बैलेंस देखो कितना आ जाएगा, forty thousand plus three thousand plus two thousand plus one thousand, माइनस एट थाउजेंड, तो कितना बच रहा है, थर्टी एट थाउजेंड। तो थर्टी एट थाउजेंड जो क्लोजिंग बैलेंस आपका यहाँ पर आ रहा है वो आप एग्जीक्यूटर अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दोगे। ठीक है, तो यहाँ पर जनरल जर्नल एंट्री क्या हो जाएगी आपकी एक लास्ट मार्च इकतीस। ठीक है, तो यहाँ पर हम एंट्री कर देंगे A's capital account debit to A's executors account. ठीक है, कितना हो जाएगा, thirty eight thousand. Being amount due to A transferred to his executors account. ठीक है, तो अमाउंट ड्यू टू ए जो भी आया थर्टी एट थाउजेंड उसको उसके एग्जीक्यूटर अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे। ठीक है, तो ये basically working note, as a working note इसको आप बना सकते हो या डायरेक्टली कैलकुलेशन करके दिखा सकते हो कि फोर्टी थाउजेंड कैपिटल था प्लस क्या क्या मिला ए को माइनस क्या उसके कैपिटल अकाउंट से डेबिट हुआ, तो ये उसका एग्जीक्यूटर अकाउंट का बैलेंसिंग फिगर आ जाएगा। समझ में आ रहा है? तो थर्टी एट थाउजेंड कैसे आया? चलिए, तो ये सारी जर्नल एंट्रीज हो गई इस क्वेश्चन की। ठीक है, तो यहाँ पर लॉस ऑन रिवैल्यूएशन देखो कितना आ रहा है, ट्वेंटी फोर थाउजेंड एंड एस का एग्जीक्यूटर अकाउंट में कितना जाएगा, थर्टी एट थाउजेंड। तो देख लो बिल्कुल परफेक्टली हमारी जर्नल एंट्रीज हो चुकी हैं, इसमें कोई भी डाउट हो तो पूछ लो। पीएनएल अप्रोप्रिएशन वाली एंट्री इसलिए नहीं की, की है क्योंकि बैलेंस शीट हम यहाँ पर ऑलरेडी बन चुकी है। ठीक है, इकतीस मार्च दो हज़ार अट्ठारह की बैलेंस शीट प्रिपेयर हो चुकी है, मतलब इसके पहले पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट भी बन चुका होगा। समझ में आ रहा है? तो हम इकतीस मार्च में सारे फाइनल Accounts प्रिपेयर होने के बाद अब इसमें एक ही डेथ हो रही है, तो इसीलिए बस हम क्या कर रहे हैं, लास्ट एडजस्टमेंट्स जो बचे हुए हैं वो करके कहानी ख़त्म कर रहे हैं। तो आपको पीएनएल अप्रोप्रिएशन के अकाउंट अकाउंट वाली एंट्री क्यों पास नहीं की, उसमें कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, तो सारी जर्नल एंट्रीज क्लियर है, कोई भी डाउट हो तो पूछ लो। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number twenty eight. On thirty first March twenty fourteen the balance sheet of Pooja, Qureshi and Ross who were partners in a firm was as under. तो इकतीस मार्च दो हज़ार चौदह को तीन पार्टनर्स की बैलेंस शीट दी हुई है, पूजा, कुरैशी, रॉस। ठीक है, बैलेंस शीट में देखो क्या क्या है। लाइबिलिटी साइड पे सन्ड्री क्रेडिटर्स दिए हैं, रिजर्व फंड मतलब केक आइटम दे दिया है, तीनों पार्टनर्स के कैपिटल Accounts दिए हैं, असेट साइड पे बिल्डिंग, इन्वेस्टमेंट, कुरैशीज लोन दिया है, डेटर्स, स्टॉक एंड कैश। ठीक है, Qureshi died on first July 2014। तो यहाँ पर किसकी डेथ हो रही है, यहाँ पर कुरैशी की डेथ हो रही है। ठीक है, और कब हो रही है, एक जुलाई को, मतलब उसने इस अकाउंटिंग ईयर में, ठीक है, जो एक अप्रैल 2014 से स्टार्ट हुआ होगा अकाउंटिंग ईयर इस बैलेंस शीट के बनने के बाद। ठीक है, तो कितने महीने उसने सर्व किया? अप्रैल, मई, जून, तीन महीने सर्व किया और फर्स्ट जुलाई को उसकी डेथ हो गई। ठीक है, तो हमें जो भी प्रॉफिट वगैरह निकालना होगा प्रोपोर्शनेटली तीन महीने के बेसिस पे निकालना पड़ेगा। The profit sharing ratio of the partners was two is to one is to one. तो तीनों पार्टनर्स का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दिया है। On the death of a partner the partnership deed provided for the following. चलो, तो क्या क्या बताया गया है पार्टनरशिप डीड में? His share in the profits of the firm till the date of his death will be calculated on the basis of average profits of last three completed years. तो पिछले तीन साल के जो प्रॉफिट्स हैं उनका एवरेज हमें निकालना होगा और उसके अकॉर्डिंगली प्रोपोर्शनेटली प्रॉफिट निकालेंगे। Goodwill of the firm will be calculated on the basis of total profit of last two years. तो गुडविल कैसे निकालेंगे? पास्ट टू इयर्स के जो प्रॉफिट है उनको जोड़ेंगे तो उससे फर्म का गुडविल आ जाएगा, उसमें से कुरैशी का शेयर निकाल लेंगे। Third, interest on loan given by the firm to a partner will be charged at the rate of six percent per annum और four thousand whichever is more. तो जो भी हमने क्या दिया हुआ है, लोन दिया हुआ है पार्टनर को, ठीक है, तो यहाँ पर क्लियरली आपको दिख रहा है कि कुरैशी की डेथ हो रही है और कुरैशी को लोन दिया गया है। क्यों बोल सकते हैं? क्योंकि असेट साइड पे कुरैशीज लोन आ रहा है। समझ में आ रहा है? तो यहाँ पर असेट साइड पे कुरैशीज लोन आ रहा है, मतलब इससे हमें पैसा लेना है, इससे फर्म को पैसा लेना है। तो फर्म क्या करेगी? उससे इंटरेस्ट चार्ज करेगी। और इंटरेस्ट ऑन लोन किस बेसिस पे चार्ज करना है? सिक्स परसेंट या तो पर एनम के बेसिस पे चार्ज करना है, मंथली हम इंटरेस्ट निकाल लेंगे तो इस हिसाब से तीन महीने का इंटरेस्ट निकाल लेंगे सिक्स परसेंट के हिसाब से, या फोर थाउजेंड, जो भी ज़्यादा है वो पार्टनर को देना पड़ेगा फर्म को। समझ में आ रहा है? चलो फोर्थ पॉइंट है, profits for the last three years were forty five thousand, forty eight thousand and thirty three thousand. तीन साल के प्रॉफिट दे दिए हैं पिछले। Prepare Qureshi's capital account to be rendered to his executors account. ठीक है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। चलो तो शुरुआत करते हैं। यहाँ पर हमारा बेसिक सा फॉर्मेट बना हुआ है, यहाँ पर हम लिख लेते हैं कुरैशीज कैपिटल अकाउंट। चलो तो कुरैशीज कैपिटल अकाउंट हमने लिख लिया, ये हमारा कैपिटल अकाउंट रेडी है। अब इसमें सारे पोस्टिंग करने हैं। चलो सबसे पहले कुरैशी का ओपनिंग बैलेंस क्या होगा बिफोर एडजस्टमेंट्स, एक लाख रुपए। तो यहाँ पर हम सबसे पहली एंट्री क्या कर देंगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन एक लाख। ठीक है, तो एक लाख रुपए आपने ओपनिंग बैलेंस खाता खोल दिया उसका कैपिटल अकाउंट का। अब सबसे पहले काम कर लेते हैं, ये केक आइटम बांट देते हैं, रिजर्व फंड। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं बाय रिजर्व फंड अकाउंट। ठीक है, तो यहाँ पर क्लियरली दो लाख रुपए का रिजर्व फंड है, केक आइटम है, इसको हम बांटेंगे किस रेशियो में, two is to one is to one. तो यहाँ पर क्लियरली कुरैशी का शेयर कितना होगा, कुरैशी का शेयर ये होगा वन फोर्थ। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं टू लाख into one by four, ठीक है। तो दो लाख में से वन फोर्थ हिस्सा किसका हो जाएगा, कुरैशी का हो जाएगा, मतलब कितना हो जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है। इतना क्लियर हो गया। चलो तो रिजर्व फंड भी बांट दिया। अब और कुछ बचा है, कुरैशी लोन अकाउंट जो है एक लाख रुपए, जो कुरैशी ने एक लाख का लोन लिया हुआ था फर्म से, उतने अमाउंट से हम उसका कैपिटल अकाउंट क्या करेंगे, कम करेंगे, क्योंकि उसकी लोन की जो रिकवरी होगी वो उसके कैपिटल अकाउंट से करेंगे बेसिकली, ऐसा मान के चल रहे हैं। तो टू कुरैशीज लोन अकाउंट एक लाख रुपए। तो बैलेंस शीट के सारे आइटम्स जो लेने थे वो ले लिए कैपिटल अकाउंट में। अब आ जाते हैं एक एक करके वर्किंग नोट बनाते जाएंगे और एडजस्टमेंट्स करते जाएंगे। सबसे पहले हमें निकालना है शेयर ऑफ प्रॉफिट, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाते हैं, लिख लेते हैं वर्किंग नोट्स। तो वर्किंग नोट नंबर वन क्या हो जाएगा हमारा, कुरैशी का शेयर ऑफ प्रॉफिट निकाल लेते हैं। तो कुरैशीज शेयर ऑफ प्रॉफिट, तो क्या बोला गया है कि एवरेज प्रॉफिट लेना है पिछले तीन सालों का, ठीक है। It has to be calculated on the basis of average profit of last three completed years. कितना कितने हैं देखो, लास्ट थ्री इयर्स के प्रॉफिट्स forty five thousand, forty eight thousand and thirty three thousand. तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं forty five thousand plus forty eight thousand plus thirty three thousand divided by three. तो ये आपका एवरेज प्रॉफिट निकल जाएगा, ठीक है। अब एवरेज प्रॉफिट जो निकलेगा ये बारह महीने का निकलेगा, ठीक है। एवरेज एनुअल प्रॉफिट निकल गया बेसिकली आपका ये। आपको इसको कितने प्रपोर्शनेटली आपको कितने पीरियड के लिए निकालना पड़ेगा, तीन महीने के लिए, क्योंकि तीन महीने के लिए कुरैशी ने सर्व किया, ठीक है। तो आप ये एवरेज प्रॉफिट को तीन महीने के हिसाब से प्रपोर्शनेटली निकाल लोगे और उसमें से वो बेसिकली तीनों पार्टनर के का है, उसमें से कुरैशी का शेयर कितना हो जाएगा, वन फोर्थ हो जाएगा। समझ में आ रहा है? तो ये कैलकुलेशन को बहुत अच्छे से देखना है आपको। चलो forty five thousand plus forty eight thousand plus thirty three thousand divided by three, तो एवरेज प्रॉफिट आ गया forty two thousand. Forty two thousand into three by twelve किया तो आपका तीन महीने का प्रॉफिट आ गया दस हज़ार पाँच सौ, और दस हज़ार पाँच सौ में कुरैशी का शेयर कितना होगा, one fourth, that is two six two five. तो क्लियरली ये टू सिक्स टू फाइव का जो है आप क्या कर दोगे, कुरैशी का कैपिटल अकाउंट क्रेडिट कर दोगे, और कौन से अकाउंट के थ्रू करोगे, पीएनएल सस्पेंस अकाउंट खोलोगे, तो बाय पीएनएल सस्पेंस अकाउंट, ठीक है, ये हो जाएगा share of profit till the date of death ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा कौन सा, वर्किंग नोट नंबर वन। समझ में आ गया? तो ये आपने शेयर ऑफ प्रॉफिट निकाल लिया। चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। इसके बाद क्या है, गुडविल। तो कुरैशी की गुडविल हमें निकालनी पड़ेगी। सबसे पहले तो फर्म की गुडविल कैसे निकलेगी, लास्ट टू इयर्स के प्रॉफिट को जोड़ के, मतलब 48,000 और 33,000 को ऐड कर देंगे तो फर्म की गुडविल आ जाएगी। चलो तो वर्किंग नोट नंबर टू निकाल लेते हैं। यहाँ पर लिख लेते हैं फर्म्स गुडविल, ये हो जाएगी 48,000 प्लस 33,000, तो ये कितना हो जाएगा, 48,000 प्लस 33,000 आपका हो जाएगा 81,000। तो 81,000 अगर फर्म, पूरे फर्म की गुडविल है तो कुरैशी का शेयर कितना होगा इस गुडविल में, Qureshi's share of goodwill is equal to 81,000 का वन फोर्थ, ठीक है, उसका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो वन फोर्थ है, तो कितना हो जाएगा 20,250। तो बेसिकली 20,250 गुडविल में जो मेहनत का हिस्सा है वो कुरैशी का है, जिसका कॉम्पनसेशन उसको कौन देंगे, गेनिंग पार्टनर्स। तो यहाँ पर रिमेनिंग पार्टनर्स जो हैं, कौन कौन रिमेनिंग पार्टनर्स, पूजा और रॉस, ठीक है, इन दोनों का न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो क्या होगा ये नहीं दिया है, तो हम क्या मान के चलेंगे कि पूजा और रॉस का जो अभी एग्जिस्टिंग है यही इनका गेनिंग रेशियो बन जाएगा और यही इनका न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बन जाएगा। ठीक है, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं पूजा बेसिकली 20,250 का जो है अमाउंट, इसको कैसे कैसे देंगे, यहाँ पर डायरेक्टली मैं फ्लो चार्ट बना देती हूँ, 20,250, ठीक है, पूजा और रॉस देंगे किस रेशियो में, उनका गेनिंग रेशियो कितना हो जाएगा टू इस टू वन, ठीक है, न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो भी टू इस टू वन ही होगा इन दोनों का। तो 20,250 को देखो टू इस टू वन के रेशियो में करो, कितना हो जाएगा, तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये पूजा देगी एंड 6750 रॉस देगा। तो इस तरह से दोनों मिलके 20,250 देंगे किसको, कुरैशी को। चलो तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं। अब सबसे पहले पूजा के कैपिटल अकाउंट से ट्रांसफर करेंगे कितना, 13,500, तो 13,500 पूजा के कैपिटल अकाउंट से मिलेगा, तो बाय पूजा's कैपिटल अकाउंट लिख लेंगे यहाँ पर, ठीक है, एंड 6750 रॉस के कैपिटल अकाउंट से मिलेगा, तो 6750 बाय रॉस कैपिटल अकाउंट लिख लेंगे।
ठीक है, तो इस तरह से टोटल गुडविल का कॉम्पनसेशन मिल गया बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये किसको, कुरैशी को मिल गया। चलिए यहाँ तक कहानी क्लियर हो गई। चलो गुडविल भी हमने कर लिया। अब इंटरेस्ट ऑन लोन कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो उन्होंने क्या बोला है, या तो इंटरेस्ट ऑन लोन पार्टनर को कितना देना पड़ेगा, सिक्स परसेंट पर एनम, या four thousand whichever is more, जो भी ज्यादा है वो देना पड़ेगा। चलो तो यहां पर आ जाते हैं, to interest on loan partner से रिकवर करेंगे तो उसका कैपिटल अकाउंट क्या करेंगे, डेबिट। तो पार्टनर को देखो जो भी देना है वो उसके कैपिटल अकाउंट में क्रेडिट करते जाएंगे, और पार्टनर से जो भी लेना है उसके कैपिटल अकाउंट को क्या करते जाएंगे, डेबिट करते जाएंगे। चलो तो टू इंटरेस्ट ऑन लोन एक लाख का लोन था, उस पर सिक्स परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट रेट, तो सिक्स परसेंट पर एनम बोला है तो मतलब हमें मंथली तीन महीने का निकालना पड़ेगा, तो थ्री बाय ट्वेल्व कर देंगे, और four thousand whichever is more, ठीक है। तो एक लाख का छः परसेंट निकालो, कितना हो गया, छः हज़ार इंटू थ्री बाय ट्वेल्व कितना हो गया, फिफ्टीन हंड्रेड। तो फिफ्टीन हंड्रेड या फोर थाउजेंड क्या ज़्यादा है, फोर थाउजेंड। तो क्लियरली आपको इंटरेस्ट ऑन लोन यहाँ पे कितना चार्ज करना पड़ेगा, फोर थाउजेंड। समझ में आ गया। और यहाँ पर भी हम लिख देते हैं वर्किंग नोट नंबर टू में जो हमने वर्किंग की है। चलो तो ये हमने सारे एडजस्टमेंट्स कर लिए कुरैशी के कैपिटल अकाउंट से रिलेटेड, ठीक है, क्लियर है इतना। चलो अब जल्दी से क्या निकाल लेते हैं कि इसका अमाउंट ड्यू कितना होगा। तो यहाँ पर कुरैशी का कैपिटल अकाउंट क्लोज करते हैं। एक लाख कैपिटल अकाउंट था, प्लस फिफ्टी थाउजेंड रिजर्व फंड मिला, प्लस टू सिक्स टू फाइव का शेयर ऑफ प्रॉफिट, प्लस तेरह पाँच सौ, plus six seven five zero goodwill, minus एक लाख का लोन जो उसने लिया था वो हम इसमें से माइनस कर देंगे, माइनस चार हज़ार का इंटरेस्ट जो इसको देना है। तो इसके बाद आपका अमाउंट बचता है बैलेंसिंग फिगर sixty eight thousand eight seventy five. इसका मतलब क्या है कि फर्म को, कुरैशी को sixty eight eight seventy five देना था, जो अब वो दे नहीं सकती क्योंकि कुरैशी की तो डेथ हो गई। तो किसके अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे, कुरैशी के एग्जीक्यूटर्स अकाउंट में। तो टू कुरैशीज एग्जीक्यूटर्स अकाउंट ये हो जाएगा आपका सिक्सटी एट एट सेवेंटी फाइव। यहाँ पर हम लिख देते हैं बैलेंसिंग फिगर, ठीक है। तो ये टोटल कितना हो जाएगा, one lakh seventy two thousand eight seventy five. ये भी हो जाएगा one lakh seventy two thousand eight seventy five, ठीक है। तो amount due to executors, Qureshi executor कितना आ रहा है, सिक्सटी एट एट सेवेंटी फाइव आ रहा है, ठीक है। तो परफेक्टली हमारा इस आंसर का, इस क्वेश्चन का सोल्यूशन बन चुका है। कुरैशी का कैपिटल अकाउंट देख लो, इसमें कोई डाउट हो तो पूछो।
बहुत ईजी था। और वर्किंग नोट्स में हमने कुरैशी का शेयर ऑफ प्रॉफिट निकाला है और फर्म की गुडविल कैलकुलेट करके उसमें से कुरैशी का शेयर ऑफ गुडविल निकाला है और फिर ये निकाला है कि रिमेनिंग पार्टनर्स किस किस रेशियो में, गेनिंग रेशियो में उनका क्या होगा और कितना कॉम्पनसेशन देंगे कुरैशी को। ठीक है, जल्दी से नोट कर लो, कोई भी डाउट हो तो जल्दी से पूछ लो। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, question number 29। Shirish, Harit and Asha were partners in a firm sharing profits in the ratio of five is to four is to one. ठीक है, तीन पार्टनर्स थे, उनका ratio five is to four is to one दिया है। Shirish died on thirtieth June 2018, मतलब 30 जून 2018 को उसकी डेथ हो गई, अप्रैल मई जून उसने 3 महीने सर्व किया होगा। ठीक है, तो शिरीष की डेथ हो रही है। चलिए, on this date their balance sheet was as follows. अब बैलेंस शीट दी हुई है 31 मार्च 2018 की। ठीक है, मतलब लास्ट ईयर का जो अकाउंटिंग ईयर एंड था तब की बैलेंस शीट दी है। क्या क्या दिया है देखो, कैपिटल Accounts दिए हैं, प्रॉफिट्स फॉर द ईयर 2017-18, तो ये एक तरीके से अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट्स हैं। ठीक है, 17-18 के प्रॉफिट्स इतने हुए थे लेकिन वो पार्टनर्स में डिस्ट्रीब्यूट नहीं किए हैं, इसलिए अभी तक वो लाइबिलिटी साइड पे आउटस्टैंडिंग है। समझ में आ रहा है। Bills payable, then asset side पे क्या दिखाया देखो, plant and machinery, stock, debtors and cash. चलिए, according to the partnership deed, in addition to the deceased partner's capital account, his executor is entitled to. तो पार्टनरशिप डीड में एग्जीक्यूटर को सिर्फ डिजीज पार्टनर का कैपिटल ही नहीं मिलेगा, उसके अलावा और भी चीजें मिलेंगी। क्या? Share in profits in the year of death on the basis of average of last 2 years profit, profit for the year 16-17 was 60,000। ठीक है, तो अब आपको एक साल का ही प्रॉफिट दिया है, अब आप बोलोगे लेकिन अगर आप ध्यान से क्वेश्चन पढ़ोगे तो 17-18 का भी प्रॉफिट आपको पता है। ठीक है, यहाँ पे बैलेंस शीट में दिया हुआ है। तो इस प्रॉफिट के दो तरी दो ट्रीटमेंट होना है। एक ट्रीटमेंट क्या होगा, जब आप एवरेज प्रॉफिट निकालोगे तो आपने 16-17 में 60,000 का प्रॉफिट कमाया, 17-18 में 80,000 का प्रॉफिट कमाया। ठीक है, तो इस तरह से आप उसको एवरेज प्रॉफिट के लिए भी लोगे एंड प्लस इसको आपको केक आइटम की तरह भी ट्रीट करना होगा, क्योंकि अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है, ऐसा प्रॉफिट है जो कमा तो लिया है लेकिन पार्टनर्स में बांटा नहीं है। समझ में आ रहा है? तो बिल्कुल जैसे रिजर्व को बांटते थे, पीएनएल, ये बेसिकली क्या है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट जो दिखाते हैं लाइबिलिटी साइड पे, केक आइटम है, इसको आपको उसी तरह से ट्रीटमेंट भी करना पड़ेगा। चलो, goodwill of the firm was to be valued at 2 years purchase of average of last 2 years profit. ठीक है, prepare Shirish capital account to be presented to his executor. ठीक है, तो यहाँ पर शिरीष का कैपिटल अकाउंट बनाना है, तो यहाँ पर आ जाते हैं। सबसे पहले हमारा फॉर्मेट रेडी है, यहाँ पर हम लिख लेते हैं शिरीष कैपिटल अकाउंट। चलो, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, सबसे पहले तो ओपनिंग बैलेंस, उसका कैपिटल का ओपनिंग बैलेंस बिफोर एडजस्टमेंट्स जो होगा वो लिखेंगे। तो by balance BD brought down कितना हो जाएगा देखो, 1 लाख रुपए। तो 1 लाख रुपए उसके कैपिटल था लास्ट अकाउंटिंग ईयर में, तो यहाँ पर लिख लेते हैं 1 लाख।
ठीक है। साथ ही साथ इसको एज केक आइटम डिस्ट्रीब्यूट भी कर देते हैं अस्सी हज़ार को, ठीक है। तो एटी थाउजेंड को हम by profit and loss account दो हज़ार सत्रह अट्ठारह का पी एन एल जो है वो प्रॉफिट जो है वो हम उसमें कर रहे हैं, ठीक है, हम लोग डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो इसमें अस्सी हज़ार में शिरीष का शेयर कितना होगा, ध्यान से देखो, five is to four is to one ratio, तो फाइव बाई टेन हो जाएगा शिरीष का रेशियो, ठीक है। तो यहाँ पर हम कैलकुलेट कर लेते हैं, अस्सी हज़ार into five by ten, that means कितना हो जाएगा ये आपका फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। तो जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट थे उसमें से शिरीष का हिस्सा उसको दे रहे हैं, कितना, चालीस हज़ार दे रहे हैं। चलो नेक्स्ट, इसके बाद यहाँ पर बैलेंस शीट का काम हो चुका है। चलो अब आ जाते हैं वर्किंग नोट्स पे। तो वर्किंग नोट्स बना लेते हैं यहाँ पर। तो वर्किंग नोट नंबर वन, शिरीष का शेयर ऑफ प्रॉफिट निकाल लेते हैं। तो Shirish share of profit is equal to कितना हो जाएगा, देखो क्या बोला गया है, share in profits in the year of death on the basis of average of last two years profit. तो लास्ट टू इयर्स के प्रॉफिट कितने हैं, सोलह सत्रह का साठ हज़ार है एंड सत्रह अट्ठारह का अस्सी हज़ार था, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं साठ हज़ार सोलह सत्रह में कमाया, अस्सी हज़ार सत्रह अट्ठारह में कमाया, तो दो साल का प्रॉफिट डिवाइडेड बाय टू, तो ये आपका एवरेज प्रॉफिट आ गया, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करेंगे हम प्रपोर्शनेटली पीरियोडिक बेसिस पे, हमें तीन महीने का प्रॉफिट निकालना है तो एवरेज प्रॉफिट में मल्टीप्लाई कर देंगे थ्री बाय ट्वेल्व, क्योंकि जून एंड में डेथ हो रही है शिरीष की। और इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तीन महीने का प्रॉफिट आ गया, उसमें से शिरीष का हिस्सा कितना होगा वो हम कर देते हैं फाइव बाय टेन। तो चलिए sixty thousand plus eighty thousand divided by two, average profit आ गया seventy thousand into three by twelve, seventeen five hundred आपका क्या आ गया तीन महीने का प्रॉफिट, इंटू फाइव बाई टेन कितना आ जाएगा एट सेवन फाइव जीरो। तो एट सेवन फाइव जीरो शिरीष का शेयर ऑफ प्रॉफिट आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर एट सेवन फाइव जीरो शिरीष को शेयर ऑफ प्रॉफिट देना पड़ेगा, तो उसका कैपिटल अकाउंट को हम क्या कर देंगे क्रेडिट, और कौन से अकाउंट से रूट करेंगे इसको, by P N L suspense account. तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं share of profit till the date of death.
ठीक है, तो ये आपका हो गया वर्किंग नोट नंबर 1। ठीक है, आ जाते हैं वर्किंग नोट नंबर 2। अब इसके बाद क्या बनाना होगा, गुडविल से रिलेटेड। तो गुडविल ऑफ द फर्म क्या बोला गया है, was to be valued at 2 years purchase of average of last 2 years profit. चलो तो यहाँ पर हमें गुडविल ऑफ द फर्म निकालनी है। तो सबसे पहले तो फर्म की गुडविल निकाल लेते हैं, क्या हो जाएगी, firm's goodwill is equal to average profit into number of year purchased. तो एवरेज प्रॉफिट हम निकाल लेते हैं, कितना आया था, 60,000 प्लस 80,000 डिवाइडेड बाय 2, ये एवरेज प्रॉफिट है आपका 2 साल का। ठीक है, multiplied by number of year purchase कितना है, 2, तो 60,000 प्लस 80,000 डिवाइडेड बाय 2, 70,000 हो गया, इंटू 2 किया 1,40,000। तो 1,40,000 फर्म की गुडविल आ गई। ठीक है, तो इसमें से शिरीष का शेयर कितना होगा, तो Shirish share in goodwill is equal to 1,40,000, firm की गुडविल है इंटू फाइव बाई टेन शिरीष का शेयर होगा, दैट मीन्स 70,000 शिरीष का शेयर हो जाएगा। और इस 70,000 को कौन कौन कॉम्पनसेट करेगा, रिमेनिंग दो पार्टनर्स हरित और आशा। किस रेशियो में करेंगे, यहाँ पर इनका न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो नहीं दिया है, तो इनका जो एग्जिस्टिंग रेशियो है दैट इज फोर इज टू वन हरित और आशा का है, तो यही इनका गेनिंग रेशियो बन जाएगा और यही इनका न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो बन जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं, इसको फोर इज टू वन के रेशियो में कॉम्पनसेशन देंगे कौन, हरित और आशा। ठीक है, तो 70,000 का 4/5 कॉम्पनसेशन देगा हरित 56,000 एंड 1/5 कॉम्पनसेशन देगी आशा 14,000। तो इस तरह से दोनों मिलके टोटल 70,000 का कॉम्पनसेशन किसको देंगे, शिरीष को। ठीक है, चलो तो यहाँ पर 56,000 का कॉम्पनसेशन किससे मिलेगा, हरित से, तो by Harit's capital account and 14,000 का कॉम्पनसेशन मिलेगा आशा से, तो बाय आशा's कैपिटल अकाउंट। चलिए, तो ये हमारा गुडविल का भी एडजस्टमेंट हो गया। यहाँ पर हम लिख लेते हैं working note number 2, working note number 2। चलो, तो दोनों वर्किंग नोट्स भी बन गए, इसके अलावा और कोई भी एडजस्टमेंट नहीं है। तो क्लियरली अब हम डायरेक्टली निकाल सकते हैं कि शिरीष टोटल अमाउंट कितना ड्यू होगा जो शिरीष को देना होगा। ठीक है, एक लाख plus forty thousand plus eight seven five zero plus fifty six thousand plus fourteen thousand, तो ये हो जाएगा 2,18,750। डेबिट कुछ भी नहीं हुआ, तो ये पूरा का पूरा अमाउंट ड्यू टू शिरीष हो जाएगा। अब शिरीष की तो डेथ हो चुकी है, तो इसलिए ये अमाउंट को हम कहाँ पे ट्रांसफ़र कर देंगे, शिरीष के एग्जीक्यूटर अकाउंट में। तो टू शिरीष एग्जीक्यूटर्स अकाउंट, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं 218750, ये आ जाएगा आपका बैलेंसिंग फिगर। चलिए, तो शिरीष का कैपिटल अकाउंट पूरा बन चुका है। यहाँ पर चेक कर लेते हैं amount due to Shirish executor कितना आ रहा है, 2,18,750। समझ में आ रहा है? तो इसमें बस आपको ये कॉन्सेप्ट समझना ज़रूरी था कि जो 80,000 का ये केक आइटम तो है ही, क्यों? क्योंकि अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट है। आ रहा है समझ में? तो ये basically profit and loss account जो लाइबिलिटी साइड पे आपको दिखाते हैं ना क्रेडिट बैलेंस, ये वो चीज़ है जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड है, कमा तो लिया लेकिन अनडिस्ट्रीब्यूटेड है। और दूसरी चीज़ आपको क्या समझनी है कि ये आपको एक तरह से एवरेज प्रॉफिट निकालने के लिए भी काम में आने वाला है, क्योंकि 16-17 का प्रॉफिट आपको दिया है, 17-18 का ये वाला प्रॉफिट है जो अनडिस्ट्रीब्यूटेड था, कमाया तो था, ठीक है, तो इसको आपको एवरेज प्रॉफिट में भी कैलकुलेट करना पड़ेगा। चलो तो जल्दी से शिरीष का कैपिटल अकाउंट देख लो, इसमें कोई डाउट हो तो पूछ लो, और उसके बाद वर्किंग नोट्स देख लो। बहुत इजी क्वेश्चन था। चलिए, तो आई होप आज हमने जो भी क्वेश्चंस डिस्कस किए आपको अच्छे से समझ में आया है। इसमें कोई भी डाउट हो, दिक्कत हो, परेशानी हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। आज के लिए इतना ही, बाकी के जो भी बचे हुए क्वेश्चंस हैं करेंगे आने वाले अगले लेक्चर्स में। तो जल्दी मिलते हैं ब्रेक के बाद, देखते रहिए magnet brains. Stay tuned, good bye.